Hello students and learners, welcome to the Brainbox Tutorials. I am your teacher Priyanka और हम कर रहे थे ICSE class 10 का equation of a straight line, मतलब Coordinate Geometry वाला पार्ट। उसमें काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट सम्स हैं, तो ऑब्वियसली एक पार्ट में पॉसिबल नहीं था। मैंने पहले पार्ट में फार्मूलाज बता दिए, कुछ इंपॉर्टेंट सम्स वहाँ हो गए, I think 5 sums वहाँ पे हुए हैं। अभी हम और सम्स करेंगे उन्हीं फार्मूला से रिलेटेड, ये भी सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और हाँ, पहले वाला जो वीडियो था उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, उसका मैं आई लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगी, तो वो पहले वाला देख लेना, उसके बाद ही यहाँ पे चालू करना। चलो स्टार्ट करते हैं। सो स्टार्ट करते हैं अपने 6 सम से। 5 सम्स हम लोग पहले वाले वीडियो में कर चुके हैं। तो ना अपना 6 सम कहता है find the equation of the line passing through the points P five comma one and Q one comma minus one, hence show that the points P, Q and R are collinear. Collinear वाले पार्ट में हम बाद में आते हैं। सबसे पहले बोल रहा है पी क्यू का इक्वेशन पता करो। तो दो पॉइंट्स है हमारे पास में, हम 2 पॉइंट फॉर्म से निकाल सकते हैं चाहो तो, या फिर मैंने बोला था पहले स्लोप निकाल दो फिर 1 पॉइंट फॉर्म यूज़ कर लो, तो मैं वही कर रही हूँ, ठीक है। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, सीधा 2 पॉइंट भी कर सकते हो। Slope of P Q that is M जो है, formula y two minus y one upon x two minus x one, तो वाई टू that is ये माइनस वन माइनस वन, ठीक है, और x two one minus five, minus two upon minus four हो रहा है, तो हमारा आंसर वन बाई टू आ गया, तो हमारा स्लोप आ गया वन बाई टू, ठीक है। अब हमको पी क्यू का इक्वेशन निकालना है। Equation of P Q 1 point form वाला मैं ले रही हूँ, y माइनस वाई वन, मतलब slope point one, sorry sorry y minus y one is equal to m x minus x one, y minus 1 is equal to m is half x minus 5। ये यहाँ ले आती हूँ, मल्टीप्लाई होगा तो two y minus two is equal to x minus five and everything on one side, तो जहाँ x पॉजिटिव हो उस साइड रखना चाहिए, तो मैं सब उधर ले जाती हूँ। तो x माइनस फाइव तो था, minus two y plus two हो जाएगा इज इक्वल टू ज़ीरो, तो x minus two y minus three is equal to zero, this is our equation. और अब हमको बोल रहा है कि show that the points P Q R are collinear. Collinear का मतलब पी क्यू आर जो है, समझ लो यहाँ पी यहाँ क्यू या आर, ये तीनों एक ही straight line पे आते हैं। इसका मतलब ये जो पी क्यू लाइन है, यही तो है वो पी क्यू लाइन जो इक्वेशन दिया है, इस लाइन पे ही आर स्टैंड करता है, आर लाई करता है। दैट मीन्स हमने जो बहुत बार सम किया था कि if R lies on this line तो इट सेटिस्फाइज द इक्वेशन। तो आज हम प्रूफ करते हैं कि क्या आर इस पे लाई करता है। अगर आर का एक्स और वाई मैं इस एक्स और वाई की जगह रखूं और उसके बाद इसको सॉल्व करूं और आंसर हमारा राइट वाला पार्ट आ जाए, मतलब ज़ीरो, इसका मतलब आर इस पॉइंट पे, इस लाइन पे लाई करता है। तो हम वही पार्ट यहाँ पे लिखेंगे, इसको मैं रिमूव कर देती हूँ।
सो मैं लिखूंगी if R eleven comma four satisfies the equation, अब जब मैं इसको नंबर वन दे देती हूँ तो यहाँ इक्वेशन नंबर वन तो उतना लिखना नहीं पड़ेगा, then P Q R are collinear, तब प्रूफ हो जाता है कि दे आर कोलिनियर। तो let's see, x minus two y minus three, मतलब कि x की जगह में eleven minus two into y, two into four eight minus three, तो see eleven minus eleven is equal to zero, therefore लिख दोगे नीचे P Q and R are collinear. ठीक है, हमने बहुत सारे सम किए थे कि, uh, a point lies on the line, पर वहाँ पे लिखा हुआ रहता था लाइज ऑन द लाइन। यहाँ पहला हम ऐसा सम करें जिसमें हमको प्रूफ करना है whether it lies on the line और नॉट, तो ऐसे हम प्रूफ कर देते हैं। सो, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सम में। नाउ यहाँ लिखा है in triangle A B C, A B C तीनों के कोऑर्डिनेट्स दिए हैं, uh, this this this, find the equation of the median through A. Now मैंने बना दिया ये triangle A B C are the vertices. A से मीडियन जा रहा है तो ए से मीडियन जाएगा तो वो बी सी के ही मिड पॉइंट पे जाएगा, तो मैंने उस मिड पॉइंट का नाम दे दिया डी। अब मुझे निकालना है ए डी का इक्वेशन। मैंने तुम लोगों को जब equation of a straight line start किया था तब बोला था कि पहले वाले भी फॉर्मूलाज यूज़ होंगे, मतलब जो हम सेक्शन एंड ऑल कर रहे हैं, यहाँ हमको काम आने वाला है सेक्शन वाला। ना देखो ये जो पॉइंट, ये जो लाइन है ए डी, इसका मुझे अगर इक्वेशन चाहिए तो मुझे एक्चुअली मेरे पास सिर्फ एक पॉइंट है। नाउ हमारे पास जो भी फॉर्मूलाज है उससे मैं कुछ भी नहीं निकाल सकती हूँ, ना स्लोप निकाल सकती हूँ। तो ऐसे में मैं क्या करूँगी, ये जो एक और पॉइंट है डी, इसके कोऑर्डिनेट्स पहले पता कर लेते हैं। ये डी जो है ये मिड पॉइंट है बी सी का, तो हम पहले वाले वो सेक्शन फार्मूला से मिड पॉइंट फार्मूला यूज़ करते हैं, एक्स वाई निकाल लेते हैं। अब हमको दो पॉइंट मिल गए तो we will use mid point, sorry we will use, uh, two point form और उससे हम इक्वेशन निकाल देंगे। तो हमारा पहला काम है डी का कोऑर्डिनेट्स निकालना। तो हम बोलेंगे as D is mid point of BC, therefore coordinates of D. Now ये जो मैंने एक्स वाई लिया है ज़रूरी नहीं है लेना, मैंने यहाँ पे भी नहीं माना है, उसको यूज़ कर भी सकते हो नहीं भी। कोऑर्डिनेट्स ऑफ डी क्या है, कोऑर्डिनेट्स ऑफ डी तो x one plus x two by two और y one plus y two by two, ये रहे दोनों। तो seven plus one by two, eight minus ten by two, eight by two, ये फोर हो रहा है, ये minus two upon two minus one, हमको ये मिल गया फोर कॉमा माइनस वन। यहाँ मैं अगर लिख दूँ फोर कॉमा माइनस वन, अब देखो दो पॉइंट फॉर्म से हम आराम से निकाल सकते हैं। तो मैंने जैसे पहले वाले सम में किया था, पहले स्लोप निकाल लिया फिर भी कोई भी पॉइंट यूज़ कर लिया, वैसे करो, या अभी देखो टू पॉइंट फॉर्म यूज़ करती हूँ। So therefore equation हमारे पास इतने फॉर्मूलाज है ना, जो फॉर्मूलाज यूज हो वो कर लो। तो इक्वेशन ऑफ ए डी क्या है? Equation of A D y minus y one is equal to, अब m का फॉर्मूला यूज़ किया यहाँ पे, x माइनस एक्स वन, ठीक है। Y माइनस वाई वन मैंने अगर ऊपर वाला a वाला लिया तो five is equal to minus one minus five four minus three, ये x माइनस एक्स वन, ठीक है, सब सॉल्व हो गया। Y minus five is equal to minus six upon one और x minus three, y minus five is equal to minus six x plus eighteen, सब कुछ पॉजिटिव होना चाहिए तो मैं इसको इस साइड लेके आ रही हूँ इस बार। तो हमारा इक्वेशन होता है six x plus y minus eighteen minus five कितना होता है, minus twenty three is equal to zero. This is our equation. Now अपना नेक्स्ट सम है, लिखा है find the equation of the straight line containing the point three comma two and making positive equal intercepts on axis. तो एक लाइन है जो पॉजिटिव इक्वल इंटरसेप्ट्स बनाता है, पॉजिटिव बनाता है मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही है कहीं। तो मैं अगर ये लाइन खींचूँ, कुछ भी नाम दे दो इसका, समझ लो ये पी क्यू लाइन है, ये कहीं एक तो पॉइंट बता रहा है ये थ्री कॉमा टू से पास होता है, मान लो ये ए पॉइंट है, और ये पॉजिटिव इंटरसेप्ट्स बना रहा है, तो देखो एक्स एक्सिस में ये समझ लो ये पॉइंट एम है, तो ये यहाँ से यहाँ तक ये इंटरसेप्ट बना रहा है, और वाई एक्सिस में ये रहा मान लो एन पॉइंट है, तो यहाँ से यहाँ तक ये इंटरसेप्ट बना रहा है। ये दोनों पॉजिटिव है और इक्वल है, तो अगर मैं इसको ए यूनिट्स लूँ तो ये भी ए यूनिट्स है। तो एम के कोऑर्डिनेट्स क्या हुए, एक्स तो देखो ए तक आ रहा है, तो ए कॉमा ज़ीरो, क्यों ज़ीरो, बिकॉज ये एक्स एक्सिस पे पॉइंट है तो इसका वाई हमेशा ज़ीरो होगा। सिमिलरली ये वाई एक्सिस पे पॉइंट है तो इसका एक्स तो ज़ीरो हुआ सॉरी, और ये जो पार्ट है ये ए हुआ। तो हमको ये पॉइंट्स मालूम है। अब हमको इस पी क्यू इस लाइन का इक्वेशन पता करना है। एक पॉइंट हमको बहुत क्लियर है, दूसरा फिर हम स्लोप निकालने की कोशिश करते हैं। तो ये जो एम और एन है इन दो पॉइंट को लेकर के हम स्लोप निकालते हैं। स्लोप अगर आ गया ठीक, तो स्लोप पॉइंट फॉर्म से हम इसका इक्वेशन निकालेंगे। तो नाउ स्लोप निकालते हैं। तो अब पहले ये क्यों आया ये पार्ट हम थोड़ा सा लिख देंगे। तो हम लिखेंगे let the line P Q intersects x axis and y axis at the points M and N. Let it make, let it makes equal intercepts of a units, therefore coordinates of M and N. तो हमने बता दिया भाई m का क्या है a कॉमा ज़ीरो मान लिया, n का क्या है ज़ीरो कॉमा ए मान लिया, ठीक है, क्योंकि हमने मन में सोच के सीधा तो सम नहीं कर सकते, हमको जो जो हमने लेट किया हमको लिखना पड़ेगा। अब हम सबसे पहले लिखाते हैं कि okay slope, therefore slope of line P Q is equal to, देखो y two minus y one, x two minus x one है, तो a minus zero upon zero minus a, यानी ए अपॉन माइनस ए, तो ये हमारा माइनस वन आ गया। तो अब देखो स्लोप हमको एकदम अच्छा आ गया, एकदम कोई मतलब वेरिएबल एंड ऑल नहीं है और एक पॉइंट है। तो अब निकाल लेते हैं, therefore equation of P Q y minus y one is equal to m x minus x one. तो y माइनस ये थ्री कॉमा टू का लेते हैं तो वन, ये m माइनस वन है, x minus three, y minus two is equal to minus x plus three. अच्छा, तो x plus y minus two minus three is minus five, x plus y minus five is equal to zero. This is our answer. ना देखो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सम है अपने पास, लिखा है find the equation of a straight line passing through the origin and through the point of intersections of the line five x plus seven y is equal to three and two x minus three y is equal to seven. तो मैंने इसको समझाने के लिए एक ऐसा डायग्राम जैसा बनाया कि एक लाइन है, उस लाइन का मैं नाम दे देती हूँ, चलो ये जो लाइन है ये मेन लाइन है जिसका अपने को इक्वेशन निकालना है, इसका नाम मैं दे देती हूँ पी क्यू। अब ये पी क्यू लाइन एक तो देखो ओरिजिन से पास हो रही है, ओरिजिन मतलब जीरो कॉमा जीरो, ये कोऑर्डिनेट हमको मालूम है। दूसरा ये कहाँ से पास हो रही है, तो कोई और दो लाइन है, मैंने इनका नाम दे दिया एल और एम, इन दो लाइन का जहाँ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है एक वहाँ से भी पास हो रही है। ओके, अब हमको पी क्यू का इक्वेशन निकालना है। इक्वेशन में हमको सिर्फ एक पॉइंट पता है, अगर मैं ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल लूँ तो मुझे दो पॉइंट पता चल जाएंगे पी क्यू के, और पी क्यू के दो पॉइंट पता चलने से मैं टू पॉइंट फॉर्म इक्वेशन पता कर लूँगी। नाउ ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे पता चलेगा, ये जो एल और एम लाइन है ये रही इन दोनों के इक्वेशन। नाउ अगर मैं इसको साइमल्टेनियस इक्वेशन से सॉल्व करूं, एक्स वाई लेकर के आ जाऊं, तो एक्स वाई साइमल्टेनियस इक्वेशन से सॉल्व करना मतलब हम क्या निकाल रहे हैं, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन तो निकाल रहे हैं अकॉर्डिंग टू ग्राफ। तो हम सबसे पहले इसमें साइमल्टेनियस इक्वेशन सॉल्व करके ये पॉइंट निकाल लेते हैं, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, जिसका नाम मैंने ए रखा है, ठीक है। तो अब देखो मैं एलिमिनेशन यूज़ कर रही हूँ, मैं अगर इसका नाम दे दूँ इक्वेशन नंबर वन और टू, तो मैं मल्टीप्लाई करूँगी ऊपर टू से नीचे फाइव से, ओके, और तो हो गया ten x plus fourteen y is equal to six, five two ज़ार ten x minus fifteen y is equal to thirty five. और अब हम सब्ट्रैक्टिंग करते हैं, तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ ऑन सब्ट्रैक्टिंग।
हाँ, plus twenty nine y is equal to minus twenty nine. तो y की वैल्यू आ गई minus one and putting y is equal to minus one in equation number कोई भी रख लो, मैं वन रख रही हूँ। तो five x plus seven y, seven into one minus seven हो गया इज इक्वल टू थ्री। तो हमारी x की वैल्यू भी आ जाएगी five x is equal to seven three ten, तो x की वैल्यू आ गई two. Okay, so therefore point of intersection is क्या है, टू कॉमा माइनस वन। ये हमको इसका एक्स वाई पता चल गया, टू कॉमा माइनस वन। अब जाकर के हमारा सम इजी हो गया, दो पॉइंट है, टू पॉइंट फॉर्म से हम सिंपली इक्वेशन निकालेंगे। तो पहले स्लोप निकाल सकते हो या फॉर्मूला के अंदर अंदर ही। तो therefore equation of the required line लिख सकते हो, क्योंकि ये तो मैंने तुमको समझाने के लिए पी क्यू लिखा। तो equation of the required line y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one x minus x one. Actually मैं प्रेफर करती हूँ पहले स्लोप अलग से निकाल लो, फिर कोई भी पॉइंट यूज़ कर लो, क्योंकि यहाँ इतने सारे हम जब वैल्यूज़ डालते हैं तो कभी-कभी मैंने देखा है कैलकुलेशन रॉन्ग हो जाता है। अगर कॉन्फिडेंस है कैलकुलेशन रॉन्ग नहीं होने वाला तो करो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो एक पार्ट में यही लिख देती हूँ, y माइनस वाई वन, तो जो zero is equal to minus one minus zero upon two minus zero x minus zero. ठीक है, इस पार्ट को मैं यहाँ सॉल्व करती हूँ थोड़ा मिटा के। तो y माइनस ज़ीरो तो y हो गया, y is equal to minus one upon two into ये x, तो minus x is equal to two y हुआ। सबको एक तरफ रखना है, माइनस मतलब मैंने हमेशा बोला है x पॉजिटिव ही रखो, तो x को उधर ले जाते हैं, तो x plus two y is equal to zero is our equation. So you see we have done almost all types of sums, थोड़े से टफ किए, थोड़े से ट्रिकी किए, सब तरीके के कर लिए। अभी equation of a straight line के जो फॉर्मूलाज है उससे रिलेटेड तो हम कर चुके हैं, लेकिन अभी एक और पार्ट है equation of a straight line का ही पार्ट है, ये है परपेंडिकुलरिटी एंड पैरेललिज्म। इसमें हम दो फॉर्मूलाज और लर्न करेंगे और फिर पीछे के सारे जो हैं Coordinate Geometry के सबको यूज़ करते हुए कैसे करना है। तो मेरे हिसाब से ये जो आने वाला चैप्टर है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमको सारे फॉर्मूलाज के रिवीजन होने वाले हैं यहाँ पे। तो तुम लोग पहले वाले पार्ट बहुत अच्छे से कर लो, बिल्कुल उसमें स्ट्रांग हो जाना, ठीक है, मतलब फॉर्मूलाज और बिल्कुल याद रहे, जिससे कि हम नेक्स्ट पार्ट चालू कर सकें। बहुत ही जल्दी लेके आ रही हूँ मैं नेक्स्ट पार्ट भी। ओके, तब तक keep on practicing the sums and say yes to maths. Bye bye, जय हिंद।